मोदी के आत्मनिर्भर भारत में देश की रक्षा करने वाली सेना आत्मनिर्भर ना हो, ऐसा भला कैसे हो सकता है? देखिए रक्षा क्षेत्र में भारत कैसे दुनिया का सबसे मजबूत देश बनने को तैयार है। देखिए भारत अब अपने ही घर पर कौन-कौन से हथियार खुद बनाएगा। Artillery guns, assault rifle, corvettes और सोनार सिस्टम, परिवहन विमान, हल्के लड़ाकू helicopter, radar, ballistic helmet, bullet proof jacket, पहियों वाले बख्तरबंद लड़ाकू विमान, पनडुब्बियां, टोएड आर्टिलरी बंदूकें, कम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलें, क्रूज मिसाइलें, मिसाइल पोत, फ्लोटिंग डॉक, पनडुब्बी रोधी रॉकेट लॉन्चर, कम दूरी के समुद्री टोही विमान, हल्के rocket launcher, multi barrel rocket launcher, missile destroyer, rocket, हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें, अस्त्र एम के वन, जहाजों पर लगने वाली मध्यम श्रेणी की बंदूकें। ऐसे एक सौ एक सामानों की लिस्ट तैयार की है देश के रक्षा मंत्रालय ने। ये जानकर आपका सीना भी फक्र से चौड़ा हो जाएगा कि इन एक सौ एक सामानों के आयात पर मोदी सरकार ने पूरी तरह से रोक लगा दी है। इस निर्भरता को चरणबद्ध तरीके से दिसंबर दो हज़ार पच्चीस तक पूरी तरह से खत्म कर दिया जाएगा ताकि सेना की कार्यक्षमता प्रभावित ना हो। दिसंबर दो हज़ार बीस से इनमें से उनहत्तर चीजों का आयात बंद हो जाएगा। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के बाद wheeled armed fighting vehicle, light machine gun, assault rifle, mine anti tank, mine anti personnel blast और ग्रेनेड का आयात नहीं होगा। दिसंबर दो हज़ार बाईस के बाद अंडर बैरल ग्रेनेड लॉन्चर, हल्के रॉकेट लॉन्चर के आयात पर रोक लग जाएगी। दिसंबर दो हज़ार तेईस तक beyond visual range air to air missile, communication satellite, G sat seven C, basic trainer aircraft का आयात बंद कर दिया जाएगा। दिसंबर दो हज़ार चौबीस से भारत छोटे जेट इंजन का आयात रोक देगा। दिसंबर दो हज़ार पच्चीस से भारत लंबी दूरी के लैंड अटैक क्रूज मिसाइल की खरीद भी बंद कर देगा।
नए भारत की नई रक्षा नीति अब ऐसी ही होगी। आत्मनिर्भर सेना होगी जो दूसरे देशों से हथियारों की खरीद नहीं करेगी। बावन हजार करोड़ रुपए घरेलू बाजारों से रक्षा उपकरणों की खरीद के लिए आवंटित किए गए हैं। सरकार द्वारा इस पॉलिसी को लागू करने के बाद अगले छह से सात सालों में देश की घरेलू डिफेंस इंडस्ट्री को चार लाख करोड़ का ऑर्डर मिलेगा।